नमस्कार, आप देख रहे हैं next nine spiritual और आपके साथ मैं हूं रीना। पंचांग के अनुसार आज उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस रविवार को मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा की तिथि है। आज रविवार को मृगशिरा नक्षत्र और चंद्रमा का गोचर मिथुन राशि में हो रहा है। आज का दिन आपके लिए कैसा रहेगा, जानते हैं आज का राशिफल। मेष राशि, आज के दिन दूसरों के प्रति सहानुभूति रखते हुए उनकी हर संभव मदद करनी चाहिए, जिसके प्रतिफल में आपको भी अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। जो लोग जॉब करते हैं उनको महिला सहकर्मी व महिला उच्चाधिकारियों से लाभ होने की प्रबल संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। जो लोग पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं उनको पार्टनर से तालमेल बनाकर चलना होगा, अन्यथा विवाद हो सकता है। हेल्थ को देखते हुए आपको अपनी स्किन का ख्याल रखना होगा। रात में भोजन लेट करना आपके पाचन तंत्र को बिगाड़ सकता है। परिवार से आर्थिक सहयोग प्राप्त होगा, वहीं परिवार के प्रति लापरवाही न बरतें और अपनी जिम्मेदारियों को मन लगाकर पूरा करें। वृष राशि, आज के दिन कर्मठ रहते हुए कार्यों पर ध्यान देना होगा, क्योंकि कर्म का ग्राफ भाग्य के ग्राफ से कुछ अधिक बढ़ा हुआ है। जो लोग विदेशी कंपनी में जॉब करते हैं उनको कार्य में तेजी रखनी होगी, साथ ही गलतियों पर भी पैनी निगाह रखनी चाहिए। व्यावसायिक परेशानियां बढ़ेंगी, अतः सतर्क होकर कोई निर्णय लें, अन्यथा हानि होने की पूर्ण संभावना है। जिन लोगों को अल्सर की समस्या है उनको बहुत अधिक सचेत रहने की आवश्यकता है। परिवार के लोगों से शांतिपूर्ण व्यवहार बना के रखना होगा। कार्य के साथ साथ सदस्यों को भी समय दें। साथ ही कोशिश करें कि आपकी वजह से पारिवारिक माहौल खराब ना हो। मिथुन राशि, आज के दिन आपको कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लेने पड़ेंगे। साहस और जोखिम भरे कार्यों में सफलता मिलेगी। ऑफिशियल स्थिति की बात करें तो यदि कार्य मन मुताबिक न मिले तो नकारात्मक विचार के शिकार ना हो। जो लोग पिता के सहयोग से नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो उन्हें वर्तमान समय में रुक जाना चाहिए। विद्यार्थी वर्ग पूर्ण उत्साह के साथ पढ़ाई में आगे बढ़ सकते हैं। हेल्थ की बात करें तो आंखों में दर्द हो सकता है, इसलिए काम के बीच बीच में थोड़ा रिलैक्स भी करते चलें। परिवार के सदस्यों के साथ स्वास्थ्य का विशेष ध्यान दें। छोटी छोटी लापरवाही स्वास्थ्य को खराब कर सकती है। कर्क राशि, आज के दिन कोई भी कठिन काम आए तो उसे लेकर हताश होने के बजाय कार्य को पूरे उत्साह के साथ करें। कर्म क्षेत्र में कोई नई जिम्मेदारी ना उठाएं, नहीं तो परिस्थितियां सबके सामने शर्मिंदा तक करा देंगी। व्यापारी वर्ग पैसे का लेन देन कैश लेने के बजाय ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ही करें। अंतरिक्ष की स्थिति आर्थिक हानि करा सकती है।
सेहत में जिन लोगों को बी पी हाई रहता है उनको आज सचेत रहने की सलाह है। उपाय के तौर पर क्रोध से बचने। छोटे भाई या छोटे भाई तुल्य के साथ संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। जीवन साथी का स्वास्थ्य गड़बड़ा सकता है, जिसको लेकर मानसिक स्थिति गड़बड़ा सकती है। सिंह राशि, आज के दिन अनावश्यक खर्च बढ़ने से तनाव की स्थिति हो सकती है, लेकिन इससे परेशान नहीं होना चाहिए। जो लोग नई नौकरी ज्वाइन करने जा रहे हैं वह माता पिता का आशीर्वाद लेकर ही निकले। व्यापारियों के लिए दिन उत्तम है, ग्राहकों की आवाजाही लगी रहेगी। फूल व सुगंध से संबंधित व्यापार करने वालों को अधिक लाभ होने की संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। हेल्थ में चिंता कर रोगों को न्योता न दें, बैठते समय ध्यान दें, कोई नुकीली चीज आपको चुभ सकती है। कुटुंब के साथ सहयोग मिलेगा तथा संपत्ति की विचार या चर्चा भी हो सकती है। वर्तमान समय में पड़ोसियों से तालमेल बनाकर रखना चाहिए। कन्या राशि, आज के दिन मिला जुला फल प्राप्त होगा। कभी दूसरों के व्यवहार से अप्रसन्नता होने पर क्रोध से भर जाएंगे तो कभी किसी सहयोगी के अच्छे व्यवहार से प्रसन्नचित और प्रफुल्लित होंगे। नौकरी पेशा से जुड़े लोग आज सोचे गए कार्यों को कर पाने में सक्षम रहेंगे। बिजनेस करने वालों को पार्टनर की बातों पर भरोसा रखना होगा, दूसरे के बहकावे में आकर उनका विश्वास खो सकते हैं। हेल्थ में जिन लोगों को माइग्रेन की समस्या हो वह अधिक सचेत रहें, सिर में दर्द परेशान कर सकता है। माता पिता से संबंध मधुर बनाकर चलने होंगे, नहीं तो उनसे छोटी छोटी बातों को लेकर मनमुटाव हो सकता है। तुला राशि, आज के दिन दिमाग लाभ के प्रति सजग रहने वाला है, या यूं कहें कि ग्रहों की स्थिति आपको लाभ दिलाने वाली है। ऑफिस में कार्य करने वाले चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी को आज कुछ न कुछ जरूर दें, उनकी प्रसन्नता आपके बहुत काम आ सकती है। बिजली से संबंधित कारोबार करने वालों को लाभ मिलने की संभावना दिखाई दे रही है। सेहत में गैस्ट्रिक समस्या का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए खाने में ऑयल या मसालेदार से परहेज करें। जीवन साथी से किसी बात को लेकर विवाद हो सकता है, इसलिए उनकी बातों को समझने के बाद ही उसका जवाब देना बेहतर होगा। वृश्चिक राशि, आज के दिन मानसिक शंका के चलते लोगों के साथ मनमुटाव होने की आशंका है। जो लोग नौकरी बदलने की सोच रहे हैं वह बिना सोचे समझे निर्णय न लें। नई नौकरी के लिए लिंक्स में संपर्क साधना चाहिए। कारोबार कर रहे हैं लोगों को बिजनेस पार्टनर के साथ पारदर्शिता रखते हुए विवादों से बचना होगा। युवा वर्ग कोई अध्ययन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ज्ञान वृद्धि के लिए समय चल रहा है। स्वास्थ्य को लेकर मौसम में आ रहे बदलाव के प्रति अलर्ट रहें। वायरल, डेंगू, मलेरिया आदि की चपेट में आ सकते हैं। पिता का सानिध्य प्राप्त होगा। महत्वपूर्ण विषयों पर मार्गदर्शन भी मिलेगा। धनु राशि, आज के दिन सभी का सम्मान करें। वहीं जो सामाजिक रूप से एक्टिव हैं उनके लिए भी दिन बहुत महत्वपूर्ण है। नौकरी पेशा से जुड़े लोगों के आय में वृद्धि होने की पूर्ण संभावना है। कॉस्मेटिक का व्यापार करने वालों को घाटा होने की आशंका दिखाई दे रही है। वहीं किसी महिला ग्राहक से विवाद करने से बचना चाहिए। स्टूडेंट्स के लिए दिन परेशानियों से भरा हो सकता है।
स्वास्थ्य में स्थिति अनुकूल रहेगी। दिनचर्या का सख्ती से पालन करने में जरूरत होगी। परिवार को समय दें, मौज मनोरंजन में दिन बीतेगा। लंबे समय से अटका कोई कर्ज या उधारी तो चुकाने की प्रक्रिया शुरू कर सकते हैं। मकर राशि, आज के दिन मन में सकारात्मक ऊर्जा लाते हुए खुद को एक्टिव रखें, क्योंकि बेवजह की चिंता परेशानी कर सकती है। ऑफिस की राजनीति से स्वयं को दूर रखना बहुत जरूरी है, अन्यथा आपका प्रमोशन होते होते रुक सकता है। कीटनाशक दवा व कृषि से जुड़ा कारोबार लाभ देगा। युवाओं और विद्यार्थियों के लिए दिन सामान्य रहेगा। हेल्थ में जो लोग पहले से बीमार चल रहे हैं उनको लाभ मिलने की संभावना दिखाई दे रही है। बस डॉक्टर के बताए नियमावली को फॉलो करें। पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है। घर परिवार में भी दूर रहे परिजन से बातचीत कर मन को प्रसन्नता मिलेगी। कुंभ राशि, आज के दिन संतुलन बनाए रखना ही सफलता का सूत्र है। दिन का अंत सुखद और प्रसन्नतापूर्वक गुजरे, इसके लिए मानसिक तौर पर धैर्य रखने की आवश्यकता है। ऑफिशियल कार्य में कुछ बदलाव करने पड़ सकते हैं। मन लगाकर काम करें। व्यापार में शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है। बड़े क्लाइंटों की ओर से अच्छे प्रस्ताव एवं सहयोग मिलने की संभावना दिखाई दे रही है। सेहत में किडनी से संबंधित मरीज अपने स्वास्थ्य का खास ध्यान रखें। संतान के उम्मीदों पर खरा उतरने की प्रसन्नता मिलेगी। गुरु और गुरुतुल्य व्यक्ति का सम्मान सफलता के मार्ग पर ले जाएगा। मीन राशि, आज का दिन कामकाज के लिहाज से सामान्य रहेगा। मौज मस्ती के साथ दिन की शुरुआत करें, साथ ही अपने आसपास के लोगों को भी प्रसन्न रखें। ऑफिशियल कामों में जुटना होगा। पुराने अनुभव का पूरा लाभ उठाएं। होटल से संबंधित कारोबार करने वालों को आर्थिक नुकसान उठाना पड़ सकता है। विद्यार्थियों को उच्च शिक्षा में आ रहे व्यवधानों से मुक्ति मिलेगी। सेहत की बात करें तो आज गरिष्ठ भोजन करने से बचना होगा। हो सके तो हल्का भोजन ही करें। वर्तमान समय में परिवार की जिम्मेदारी आपके कंधों पर है। यदि जीवन साथी का स्वास्थ्य लंबे समय से खराब चल रहा है तो उनकी देखभाल करें। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं।